मात्र तीन चार साल में नारियल देने वाले पौधे की मिल गई है nursery. आप लोगों की डिमांड थी कि नंबर दीजिए। तो आज के वीडियो में हम आपको उसी nursery का नंबर देने वाले हैं जहां से आपको मात्र तीन साल में फल देने वाले नारियल के असली पौधे मिल जाएंगे। इनमें से नारियल की एक ऐसी वैरायटी है जो उत्तर भारत में भी भर भर के फल देती है। पौधा मात्र 20 से 25 फीट का होता है और उस पर 200, 250, 300 नारियल लगते हैं। तो वीडियो में जानेंगे ये पौधे आपको कैसे मिलेंगे, साथ ही साथ इन्हें लगाएं कैसे जिससे उन पे अच्छे फल आएँ। देखिए, पहले हमने इन्हें रेलवे के पार्सल से मंगाया था और जब रेलवे से मंगाया तो मात्र दो दिन में हमें ये पार्सल मिल गया था। पैकिंग बहुत अच्छी मिली और पौधे तो ऐसे मिले जैसे अभी सुबह ही हमने इन्हें उखाड़ कर इसमें जो है पैक किया है। और बहुत कम कीमत में हमने 10-12 पौधे जो है रेलवे के पार्सल से मंगा लिए थे। तो पूरे भारत में ये पार्सल कहीं भी पहुंच जाता है। तो कुछ इस तरीके से हमें ये प्लांट मिले हैं, लेकिन इस बार हमने इन्हें जो है अलग तरीके से मंगाया। लेकिन इस बार नॉर्मल पार्सल से मंगा कर देखा है कि पौधा आता कैसा है। तो पैकिंग कुछ इस तरीके से हमें मिली है, ये देखिए। और ये हमने मंगाए हैं Agriarth nursery से, उसका नंबर स्क्रीन पर आप जो है देख पा रहे होंगे। पौधे की पैकिंग अच्छी निकली है, अंदर प्लांट भी बढ़िया है। और ये देखिए, प्लांट की स्टेम ना टूटे इसके लिए उन्होंने बांस की जो है लकड़ी लगाई है, साथ ही साथ पेपर से पौधे को कवर किया हुआ है। अब पौधा जैसे ही आपको मिले इसे खोलकर आपको देखना है। और पौधा देखिए, सात दिन बाद पार्सल मिला है हमें। दिल्ली ने थोड़ा डिले किया, लेकिन पौधा देखकर मन खुश हो गया। पौधा एकदम हेल्दी निकला है, एकदम ग्रीन। पौधे जैसे ही आपको मिले, आधा घंटा हवा में रखिए, छाया में रखिए। इसके बाद एक बड़ी सी बाल्टी या टब लीजिए और उसमें पानी भरकर नारियल के इन दोनों जो भी पौधे आप मंगाएं उसे छोड़ दीजिए, जिससे ये पानी ग्रहण कर लें और उसमें तैरने दीजिए, जिससे जो रास्ते का स्ट्रेस है, जो गर्मी है, वो निकल जाए। अब पौधा तो मिल गया, लेकिन इसे अगर आप सही तरीके से नहीं लगाएंगे ना तो ये तीन साल में फल नहीं देने वाला। इसे लगाने का भी एक अलग तरीका है जो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो उसे लगाने के लिए आपको क्या करना है कि जैसे ही पौधे आपको मिल जाएं, आप डेढ़ फीट गहरा और डेढ़ फीट चौड़ा एक गड्ढा खोद कर तैयार कर लें। गड्ढे को पहले से ही खोद लेना चाहिए, जिससे इसमें धूप लग जाए, हवा लग जाए। और जब गड्ढा खुद जाए तो नीचे उसे थोड़ा खोद कर भुरभुरा बना दें, क्योंकि नारियल की जो रूट्स है वो गहरी जाती है। जितनी गहरी जाएगी पौधा उतना ग्रोथ करेगा। तो मिट्टी को भुरभुरा करना है, साथ ही साथ इसे थोड़ा गोल कर भी तैयार कर लें। अब आपको क्या करना है कि लगभग पाँच किलो पुराना गोबर खाद या बर्मी कंपोस्ट, जो कि nursery सेंटर पे मिल जाएगा, आपको लेना है। ये देखिए, और गोबर खाद को लगभग चार इंच की लेयर में गड्ढे में भर देना है। ये काम हो गया। और इसे दो तीन दिन छोड़ दीजिए, आप धूप लगने दीजिए। अब आपको क्या लेना है, अपना सादा नमक, सॉल्ट, कोई भी कंपनी का आप ले लीजिए। और नमक बहुत ज़रूरी है भाई इसमें।
लगभग 100 से 150 ग्राम सादा पिसा हुआ सफ़ेद नमक नीचे गोबर खाद के ऊपर बिखेर देंगे। ये नमक क्या करेगा, जो नारियल का हार्ड वाला छिलका है ना, उसे जल्दी गलाएगा, रूट्स बनेंगी। अब आपको साफ पाउडर लेना है, कोई फंगीसाइड, इसमें से लगभग 20 ग्राम फंगीसाइड हम डाल देंगे, जिससे पौधे पर आगे चलकर फंगस वगैरह की प्रॉब्लम ना आए। वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि यही चीज़ बहुत ज़रूरी है। अब पौधे को फास्ट ग्रोइंग के लिए हमें लेना होगा एन पी के उन्नीस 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 और अलग से गोबर खाद थोड़ी मिट्टी लेकर उसमें लगभग 50 ग्राम ये एन पी के उन्नीस उन्नीस हम डाल लेंगे, नीम खली भी डाल लेंगे अगर आपके पास हो। और ये मिक्सचर तैयार हो गया पौधे के चारों तरफ भरने के लिए। इसमें 100 ग्राम अलग से सफ़ेद नमक फिर मिलाएंगे। ये सॉइल मिक्सर तैयार हो गया और अब हम जो है अपने नारियल को लगाएंगे। तो ये जो पहली वैरायटी है ना, ये भारत में बहुत ज़्यादा फेमस है। लगभग साढ़े तीन साल में इस पर फल आ जाता है। और ये है गंगावर्धन, गंगावर्धन कोकोनट, बिल्कुल बीच में गड्ढे के रखना है इसे। और ये है हमारी नर्सरी की वेबसाइट Agriarth डॉट कॉम। ये नर्सरी है, यहाँ पर ये आपको दोनों वैरायटी जो है मिल जाएंगी। इनमें एक गंगावर्धन है और एक दूसरी है मलेशियन ग्रीन हाइब्रिड। तो पौधे को बीच में रखना है और जो हमने मिक्सचर बनाया था ना एन पी के मिलाकर, उसे डालना है, ऊपर से मिट्टी डालनी है, कवर करना है। और अब आपको अलग से फ्रेश पानी लेना है। इस पानी में भी आपको 100 से 150 ग्राम नमक मिलाना है। बन गया खारा पानी। और ये खारा पानी अभी आपको देना है और फिर महीने में लगातार तीन बार एक एक बार और दीजिए। इसके बाद पौधे को धूप में रखिए, फिर देखिए बहुत जल्दी आपके यहाँ जो है नारियल आने लगेंगे।